जेब्रा के बारे में जेब्रा काले और सफेद धारीदार घोडों की तीन प्रजातियों में से कोई भी जो लगभग पूरी तरह से घास पर निर्वाह करती है जेब्रा 47-55 इंच 120-140 सेमी लंबा है पूर्वी और दक्षिनी अफ्रीकी घास के मैदानों के बुर्कल के जेब्रा या बोनटे कोगा में चौड़ी व्यापक रूप से दूरी वाली धारियां होती हैं केनिया, एथियोपिया और सोमालिया के शुष्क शेत्रों में ग्रेवी के जेब्रा में संकी इंग बारीकी से दूरी वाली धारियां और एक सफेद पेट होता है नामीबिया और पश्चिमी दक्षिन अफ्रीका में शुष्कूपरी मैदानों के छोटे पहाडी जेब्रा दुम पर एक ग्रेट जैसा पैटन है छोटे जेब्रा समुहों में एक स्टैलियन और कई माज और फॉल्स होते हैं जो बड़े जुंडों में जमा हो सकते हैं लेकिन अपनी पहचान बनाए रख सकते हैं जेब्रा का घरेलू घोडों से गहरा संबंध है वे गती और लंबी दूरी के प्रवास के लिए बनाए गए बड़े एकल खुर वाले अंग्यूलेट हैं नर ग्रेवी के जेब्रा महिलाओं की तुलना में बड़े खोते हैं मैदानी जेब्रा और पहारी जेब्रा में लिंग लगभग समान आकार के होते हैं लड़ाई में इस्तिमाल किये जाने वाले कुदाल के आकार के कुट्ते वाले पुरुषों को छोड़ कर जेब्रा कोई अन्य यौन द्विरुपता नहीं दिखाते हैं तीनों प्रजातियों के दांट चरने के लिए अनुकूलित होते हैं जेब्रा के पास घास काटने के लिए मजबूत उपड़ी और निचले इंसुलेटर होते हैं और सिलिकेट से भर पूर घासों को संसाधित करने के लिए बड़े उच्च मुकूट वाले दांट होते हैं जो दार को खराब कर देते हैं सभी जेब्रा गहरे रंग के जानवर हैं जेब्रा की धारिया मेलानो साइट्स विशेश्ट वचा कोशिकाओं से उत्पन होती हैं जो जानवरों के फर के रंजक्ता को चुनिंदा रूप से निर्धारित करती हैं ये कोशिकाओं जानवरों के कुछ बढ़ते बालों में मेले निंग को स्थानां तरित करती हैं मेले निंग युक्त बाल काले दिखाई देते हैं जबकि मेले निंग के बिना बाल सफेद दिखाई देते हैं तीन प्रजातियों को उनकी धारियों के पैटन से आसानी से पकदूरी पर होती हैं, कुछ उप्रजातियों में मुख्य धारियों के बीच हल्की छाया धारियां होती हैं, मैदानी जेबरा की उत्तरी उप्रजातियां दक्षिनी की तुलना में अधिक पूरी तरह से धारिदार होती हैं, जिसमें निचले पैरों की पट्टी सफेद रंक की होती हैं पहारी जेब्रा में मैदानी जेब्रा की तुलना में छोटी धारियां होती हैं इसकी धारियां इसके सिर और कंधों पर बारीकी से फैली हुई हैं लेकिन व्यापक रूप से इसके कूबर पर फैली हुई हैं माउंटन जेब्रा में दुम पर धारियों का एक अजी सफेध है जहां धारियां कंधों पर मिलती हैं सभी जेब्रा में त्रिकोन या शेवरॉन होते हैं ग्रेवी का जेब्रा एक मात्र ऐसी प्रजाती है जिसमें दुम पर दूसरा शेवरॉन होता है जहां धारियां मिलती हैं सभी जेब्रा प्रजातियों में धारियां उंगलियों के निशान की तरह होती हैं, जिससे वैग्यानिक आसानी से व्यक्तियों की पहचान कर सकते हैं. कई वैग्यानिक मानते हैं कि जेब्रा की धारियां घोडे की मक्खी के संक्रमन को विफल करने के लिए विक्सित हुई, जिससे बीमारी की संभावना कम हो जाती। वास्तव में इस बात के प्रमान हैं कि जेब्रा की धारियां अंधेरे सत्हों से परावर्तित ध्रूवी कृत प्रकाश के क्षेतिज पैटन को बाधित करती हैं जो आमतोर पर घोडे की मक्खियों को आकर्शित करती हैं। यह जेब्रा के धारिदार फर्क को घोडों के बीच आम ठोस रंग के फर्क की तुलना में घोडे की मक्खियों के लिए कम आकर्शक बना देगा। ब्रिटेन मे घोडों और बंदी जेब्रा का 2019 का अध्ययन इस धारना का समर्थन करता प्रतीत होता है। अध्ययन से पता चला है कि जेब्रा के काले और सफेद धारीदार पैटन घोडे की मक्षियों को काटने के लिए भ्रमित करने के लिए प्रकट हुए। जो घोडों की तुलना में जेब्रा पर कम बार उतरते थे। सभी तीन जेब्रा प्रजातियों में मानविय अगतिविधियों के माध्यम से बहुतायत में कमी आई है। और ग्रेवी के जेब्रा को प्रकृति के संरक्षन के लिए अंतर राष्ट्रिय संग आयूसियन द्वारा एक लुपत प्राय प्रजाती के रूप में सूची बद किया गया है। आयूसियन ने 1990 और 2000 के दशक की शुरुवात में पहाडी जेब्रा को एक लुपत प्राय प्रजाती के रूप में सूची बद किया। हाला कि बाद में जनसंख्या बढ़ने के बाद आयूसियन ने 2008 में प्रजातियों को कमजोर के रूप में पुनरवर्गी कृत किया। उत्कृष्ट उदाहरन में सनलागन है। इसलिए पूर्वी अफ्रीका में मैदानी जेब्रा के प्रवास गल्यारों की रक्षा करना उतना ही सन्रक्षन प्राथमिकता है जितना की ग्रेवी के जेब्रा की और से किये गए प्रयाज।